Hello friends, welcome to Study with Crazy Guru. Friends, CRPF constable tradesman की ओर से जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, जिसमें कि ड्राइवर जो कि अहम है, ड्राइवर ड्राइवर के लिए 2300 प्लस पोस्ट निका, निकला हुआ है। टोटल तो 9000 है, लेकिन ड्राइवर का सबसे ज़्यादा है। उसके बाद मैकेनिक्स है, सफाई कर्मी है, धोबी है, कुक है, बहुत सारे पोस्ट के लिए 9000 प्लस पोस्ट पे जॉब नोटिफिकेशन निकला है। तो इसका हम लोग जो रीजनिंग है उसका टेस्ट सीरीज थ्री देखने वाले हैं। सर सिलेबस एक बार बता दो सर, क्या है सिलेबस? देखिए आपको SSC GD की तरह सिलेबस है, जिसमें क्या है कि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो कि 25 क्वेश्चन 25 नंबर के पूछे जाएंगे। उसी तरह general knowledge and general awareness 25 का क्वेश्चन यानी कि 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के पूछे जाएंगे। ओके, उसके बाद मैथमेटिक्स, यहाँ से भी 25 क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश या हिंदी, इसमें क्लियर हो जाए, या तो आप इंग्लिश 25 क्वेश्चन आपको करना है, नहीं तो हिंदी। सेलेक्ट आपके अनुसार, आप जो चाहोगे वो सेलेक्ट कर सकते हो और वो एग्जाम हॉल में ही करना है। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका इंग्लिश सही है तो वो इंग्लिश कर सकते हैं, और जिनका हिंदी सही है तो हिंदी कर सकते हैं। और Study with Crazy Guru जो यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे आपको दोनों सब्जेक्ट का तैयारी करवाया जाएगा। ओके, ताकि कोई मीडियम चाहे आपका जो भी हो, आपको कठिनाई ना हो। ओके, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग इसका हम लोग टेस्ट सीरीज थ्री देखने वाले हैं। और इसी तरह टेस्ट सीरीज का श्रृंखला है, वो रीजनिंग का भी, जे के जी के जी एस का भी, ए, मैथ का भी, और इंग्लिश और हिंदी का भी, मतलब सारे टेस्ट सीरीज जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं वो अनुसार टेस्ट सीरीज चल रहा है। तो आज हम लोग रीजनिंग का टेस्ट सीरीज थ्री देखने वाले हैं। तो इसमें क्या है कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखेंगे क्या है। देखिए ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकेंड एनालॉजी से है। तो एनालॉजी से क्या क्वेश्चन है, देखिए ये क्या है कि ये दो, देखिए इसको हम लोग समानुपात बोलते हैं मैथ में, इसको सॉरी इसको अनुपात और इसको समानुपाती, यानी कि जब अनुपात इसको बोलते हैं वन रेशियो, जिसको टू भी बोला जाता है, इसको वन रेशियो टू ऐसे लिखा जाता है, तो रेशियो भी और इसको समानुपात बोलते हैं। तो ये एनालॉजी समझ लीजिएगा। तो इसमें क्या होता है कि जिस तरह ये पहला और दूसरा में संबंध रहता है ना, उसी तरह तीसरा और चौथा में जो ये खाली क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा ये पूछा है। तो अपने को क्या करना है, पहले पहला और दूसरा में कैसा संबंध है ये देखना है। तो B D F F H को क्या कैसे लिखा गया है, जेड एल एन पी। तो ये कैसे पता चलेगा, पहले आप क्या B D B D F H को ऊपर लिख लेना है, Z J L J Z नहीं है, जे एल एन पी है। तो इसमें क्या है कि बी से एट आगे जाने पर, अब ये कहाँ से पता चलेगा, इसलिए ना हम रीजनिंग पढ़ाने से पहले ही आपको ये क्लास के बारे में बता दूं कि ए से लेके जेड तक सीधा क्रम में बोले तो कैसे, ए को हम लोग वन लिखेंगे तो जेड को ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे, उसके बाद जेड को वन लिखेंगे तो ए को ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे। तो इसी क्रम में आपको पूरा याद रहना चाहिए। याद कैसे होगा, ये जो टेबल है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बार बार देखते रहना है, हजार बार देखना है, याद हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, ऐसा ऐसा क्वेश्चन को यूं हवा में उड़ा दीजिएगा। बी से।
बी से जे, बी से जे के बीच में क्या है, देखिए बी यहाँ पे है, B for ball, J for jacket ये यहाँ है, तो इसके बीच में गैप कितना है, one two three four five six seven eight, यानी कि प्लस एट, आठ आगे जाने पर ये जेड आया। ओके, तो ये प्लस एट आगे जाने पर सेम उसी तरह डी से एल, डी से एल, डी के बाद देखिए बी डी है और एल है, एल है, तो यहाँ देखते हैं one two three four five six seven eight, यानी कि यहाँ भी एट आगे जाने पर एल आ रहा है। एफ से एन, एफ से भी आठ प्लस जाने पर एन आ रहा है। एच से पी, यानी कि यहाँ भी आठ प्लस करने पर पी आ रहा है। तो सेम उसी तरह आर टी वी एक्स है ना, सब में आठ आठ जोड़ देंगे। तो अगर आर में हम लोग आठ आगे जाते हैं, आर से आठ स्टेप आगे जाते हैं तो क्या आता है, देखिए आर कहाँ पे है, यहाँ पे है, आठ स्टेप, ये इसको छोड़ के एस से काउंट करना है, one two three four five six seven eight, यानी कि जे जेड आ गया। तो यहाँ पे जेड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा। टी, टी से आठ आगे जाने पर क्या बी आ जाएगा। देखते हैं कैसे, देखिए यहाँ से आपको काउंट करना है, टी से आठ आगे, यानी कि ये छोड़ के one two three four five six. अब क्या करें, आगे यहाँ फिर से एक से शुरू हो जाए, सिक्स हो गया ना, फिर ए से शुरू हो जाएगा सेवन एट, यानी कि बी आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे बी हो गया, ये है ना बी है। उसके बाद भी से आठ आगे जाने पर डी आ जाता है, एक्स से आठ आ जाने पर आगे जाने पर एफ आ जाता है, तो क्या आ जाएगा जेड बी डी एफ। तो जेड बी डी एफ कहाँ पे है, Z B D F option number C में है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। जिस तरह बी डी एफ एच को लिखा जाता है ना जेड एल एन पी, उसी तरह आर टी वी एक्स को क्या लिखा जाएगा, जेड बी डी एफ है ना। यहाँ पे देखिए सब में आठ ऐड कर दिया, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम अगला देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकेंड, चार सौ और बीस है, तो बीस का स्क्वायर करने पर चार सौ है, तो चार सौ चौरासी किसका स्क्वायर करने पर आएगा बताइए। तो चार सौ चौरासी एक इसका तो नहीं होगा, बाईस का स्क्वायर करेंगे ना तो चार सौ, इसलिए ना बोल रहे हैं वन से लेके थर्टी का स्क्वायर तक आप अपने खून में घुसा लीजिए। बोले तो क्या, यानी कि आप अपने माइंड में पूरा बैठा लीजिए जे इसके स्क्वायर आपके कोई भी स्क्वायर पूछ दे आपको पता रहना चाहिए, वन का क्यू से लेके ट्वेंटी के क्यू तक ये, और ये एक ये टेबल, तीन टेबल आपको एकदम रीजनिंग अगर सही बनाना चाहते हैं, एक भी गलत नहीं करना चाहते हैं तो ये कर दीजिएगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये चीज़। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है देखिए, तो ये वन टू हो गया। अब हम लोग थ्री फोर देखते हैं, थ्री फोर कहाँ है, ये देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री फोर। हाँ, एक ही पासे की चार अलग अलग अवस्था दिखाई गई है, जिसमें छह फलकों पर एक से छह तक संख्याएं अंकित है। एक से छह तक क्या संख्या, उस संख्याओं का चयन करें जो संख्या पांच वाले फलक के विपरीत वाले फलक पर।
यानी कि ये जो पाँच है ना इसके विपरीत वाले, तो पाँच के विपरीत। लेकिन यहाँ पे ये देखिए इस, इस पे कौन वन और फोर है, और वन और फोर आपको और कहाँ दिख रहा है, तो ये फिगर फोर में भी देखिए वन, और ये सब पासा एक ही है, बस दर्शाया अलग अलग गया, एक ही पासे को चार अलग अलग में अवस्था में दिखाई, दिखाया गया है। तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन समझ जाइएगा ना तो आंसर यू हवा में निकाल दीजिएगा। तो ये चार और एक है, चार और एक है, तो ये सोच लीजिए ये छः के भी इधर चार और एक, जब इस तरह रहे ना दो, दो संख्या समान रहता है, जो तीसरा संख्या रहता है ना वो एक दूसरे के अपोजिट हो जाता है, यानी कि पाँच के अपोजिट सिक्स हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा सिक्स। देख लेते हैं कैसे, देखिए जब एक ही पासे के दो स्थितियां में दो सतह समान रहने पर शेष शेष सतह विपरीत होता है, अतः एक व स्थिति एक और फोर से स्थिति वन और स्थिति वन कहाँ है, ये है, और स्थिति फोर यहाँ है, तो यहाँ चार और एक है और चार और एक है, तो इसके पाँच और छः बचा तो पाँच के अपोजिट सिक्स हो जाएगा, आंसर ए हो जाएगा। ओके, स्पष्ट है कि पाँच अंकित वाले फलकों के विपरीत फलक पर संख्या छः अंकित होगी। ओके, उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, एक निश्चित कूट भाषा में N A I L S को P Y G N U लिखा जाता है, तो टी ई एक्स टी को वी सी जेड भी लिखा जाता है। उस कूट भाषा में F O R E S T को, आर ई एस टी को क्या लिखा जाएगा, तो क्या लिखा जाएगा, देखिए N A I L S को क्या लिखा जाता है, P Y G N A N U. तो ये कैसे हुआ, एन है, एन के पी, एन के पी कितने आगे जाने पर है, देखिए, या पीछे जाने पर, एन कहाँ है, एन कहाँ है, यहाँ है, और पी कहाँ है, ये है, यानी कि एक और दो, दो स्टेप आगे जाने पे पी आ गया है। उसके बाद क्या है, उसके बाद फिर देखते हैं क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन में देखिए ए है, ए के बाद वाई है, तो यहाँ पे पीछे आ गया है, कैसे, कैसे देखिए ए है, आगे इस तरह बढ़ता है ना, लेकिन यहाँ से अगर पीछे जाएंगे तो ये जेड की ओर से, यानी कि वाई, यानी कि यहाँ माइनस दो पीछे चला गया है। सेम उसी तरह यहाँ देखिए आई है, आई में क्या है कि जी, यानी कि आई के जस्ट जो G H I, G H I, यानी कि ये भी आई के दो पीछे चला गया है। उसके बाद L, L M N, L से दो आगे चला गया, एस, एस टी यू, यानी कि यहाँ दो आगे चला गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे, उसके बाद कूट भाषा में T E X T, T E X T को क्या वी सी जेड भी लिखा गया है, वी, वी सी जेड वी। तो देखिए टी है तो टी के अपोजिट we हो गया, ई के अपोजिट सी हो गया, एक्स के सॉरी अपोजिट बोल रहे हैं, टी, टी से दो आगे जाने पर वी आ जाता है, ई, अब ई से C, A B C D E, E से दो पीछे चला गया तब सी आया है। उसके बाद X, X Z, X Y Z, दो आगे गया है तब जेड आ गया, टी, टी के बाद फिर टी के बाद देखिए टी के बाद भी, यानी कि दो आगे जाने पर यहाँ पे देखिए टी के बाद दो आ टी यू वी, दो आगे जाने पे भी आया। तो यहाँ से आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा और ये सब प्रैक्टिस कीजिएगा ना तब आपको दिखेगा। एन पी यानी कि दो आगे गया, ए है, ए के माइनस दो, दो पीछे आ गया, अब ये माइनस दो के पीछे आ गया, आई, आई के माइनस दो पीछे आ गया, फिर एल है, एल से क्या आ गया प्लस दो आगे आ गया, यह एस है यहाँ प्लस दो आ गया, टी है यहाँ प्लस दो हो गया, ई, ई के बाद फिर ये माइनस दो आ गया, एक्स है, एक्स के बाद प्लस टू हो गया, टी के बाद भी प्लस टू हो गया। यहाँ पे आपको देखिए वॉवेल और कॉन्सोनेंट के साथ खेल गया, ए ई आई ओ यू, ये वॉवेल है तो वॉवेल में क्या किया है माइनस दो पीछे आ गया। जैसे देखिए माइनस ए के माइनस दो पीछे आया, आई, आई यहाँ पे देखिए आई है तो आई के भी माइनस दो पीछे आ गया है। उसके बाद देखिए ई है तो ई के भी माइनस दो पीछे आ गया। आज जितना भी कंसोनेंट है ना, कंसोनेंट में क्या किया है कि प्लस टू ऐड कर दिया है, जितना भी कंसोनेंट है सब में प्लस टू ऐड करना है। तो सेम उसी फॉर्मेट में हम लोगों को क्या करना है, वॉवेल रहेगा तो माइनस टू पीछे चले जाएंगे और कंसोनेंट रहेगा तो प्लस टू आगे चला। F O R E S T को हम लोग उसी फॉर्मेट में लिख लेना है। तो एफ, एफ, एफ क्या है, कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट में प्लस दो ऐड करेंगे एच आ जाएगा। ओ, ए ई आई ओ यू, तो ओ यानी कि ये वॉवेल है, तो वॉवेल है तो इसमें क्या हो, माइनस टू पीछे चले जाना है, एम आ जाएगा। उसके बाद R, A E I, A E I O U, तो इसमें क्या होगा, ए आर, इसमें प्लस टू होगा क्योंकि ये वॉवेल नहीं है, कॉन्सोनेंट है। ई, ई यहाँ माइनस हो जाएगा क्योंकि ई है ना वॉवेल है, तो यहाँ माइनस टू यानी सी आ गया। एस कॉन्सोनेंट है, प्लस टू हो ऐड होके यानी एस के बाद एस टी यू आ गया। टी, टी के बाद भी आ जाता है ना, कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट है तो भी आ गया, यानी कि H M T C U भी है। तो इसका आंसर क्या कहाँ पे है, देखिए इसका आंसर सी हो जाएगा, H M T C U भी हो जाएगा। ओके, तो ये देखिए यहाँ पे लिखा भी गया, यहाँ कॉन्सोनेंट अक्षर में प्लस टू जोड़कर एवं वॉवेल में माइनस टू घटा के कूट भाषा लिखा गया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन एकदम इजी क्वेश्चन है सर, ऐसे ऐसे इजी क्वेश्चन आएंगे क्या? एक जी बिल्कुल ऐसे ही इजी इजी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। उस उत्तर आकृति का चयन कीजिए जिसके द्वारा प्रश्न आकृति पूर्ण हो जाए। यानी कि यहाँ पे देखिए आपको पूर्ण करना है तो ये तो ऐसे हो जाएगा, देखिए ये और ये आ जाएगा, तो यहाँ पे ये सही है। उसके बाद देखिए ये, ये कुछ इस तरह के बनेंगे, यहाँ पे ये, ये देखिए ये, ये तो आ गया। उसके बाद आपको ऐसे कुछ दिखने को मिलेगा, देखिए इस टाइप की। इसको अगर आप यहाँ पे डालिएगा ना ऑप्शन ए, ये खाली स्थान वाले में, तो ये आ जाएगा। कैसे, देखिए या ये फिर ये इमेज देखिए और ये और ये थर्ड, उसी तरह सेम इस तरह ये है। अगर ये डालिएगा ना तो ये, ये तीनों से डिफरेंट लग रहा है और ये भी डिफरेंट लग रहा है, ये भी डिफरेंट, लेकिन ये ए वाला अगर नज़दीक से देखिएगा ना, इसलिए ना बोले हैं बार बार आपको प्रैक्टिस करना है और ये सब प्रैक्टिस से होगा, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, इसलिए ना क्वेश्चन ला रहे हैं। क्वेश्चन नहीं लाएंगे केवल थ्योरी थ्योरी। देखिए अपना जो theory plus question is equal to selection. पहले तो अपना बेसिक फंडा है Study with Crazy Guru का, information plus education is equal to selection. जैसे CRPF Driver का ही फॉर्म आया है तो उसका इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम आपको दिया गया, ऐसे फॉर्म अप्लाई कीजिए, ये गलती नहीं कीजिए, ऐसा नहीं करना है, प्लस एजुकेशन। एजुकेशन नहीं मिलेगा तो एग्जाम कैसे क्वालिफाई करिएगा। और दोनों अगर सही टाइम टू टाइम जो भी अपडेट आएगा इन्फॉर्मेशन मिलते रहेगा और एजुकेशन मिलते रहेगा तो सिलेक्शन कोई आपका रोक देगा नहीं ना, तो इसलिए बोल रहे हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ए वाला यहाँ पे डालिएगा तो ये जो इमेज है ये पूरा हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, उस सही विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों को तार्किक या अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करता है। तो मतलब अर्थपूर्ण, जैसे सबसे पहले इसमें देखिए रिकॉर्ड करना, रिहर्सल, दर्शकों, वीडियो संपादन एवं लिखी हुई कहानी। तो इसमें सबसे पहले होगा लिखी हुई कहानी। लिखी हुई कहानी को क्या करना है, रिहर्सल करना है। रिहर्सल के बाद क्या करना है, वीडियो बनाना है। मान लीजिए पहले हम लोग कहानी, जैसे क्लास है, क्लास को हम लोग कहाँ ये नोट्स बनाते हैं, उसके बाद रिहर्सल करते हैं। ऐसे नहीं ना आ जाता है क्लास, क्लास के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। ओके, उसके बाद रिहर्सल करके उसके बाद रिकॉर्ड करते हैं। रिकॉर्ड करने के बाद वीडियो संपादन यानी कि वीडियो अपलोड करते हैं। उसके बाद आप लोग दर्शक के पास पहुंचता है ना, तो इसमें क्या होगा, चार होगा, चार के बाद दो होगा। चार कहाँ पर कहाँ है, यहाँ देखिए ऑप्शन, चार के बाद, चार के बाद सीधा दो होगा, यानी कि ये देखिए चार के बाद दो होगा, दो के बाद वन होगा रिकॉर्ड करना, उसके बाद फिर पाँच होगा, उसके बाद लास्ट में तीन होगा, सबसे लास्ट में ना तीन होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ध्यान रखिएगा इस तरह के क्रम बनेगा। पहले लिखी हुई कहानी, चार दो, रिकॉर्ड कर, रिहर्सल करना, उसके बाद रिकॉर्ड करना, वीडियो संपादन करना और दर्शक, यानी कि इसका आंसर ए हो जाएगा, ए। या ध्यान रखिएगा इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला प्रश्नवाचक के स्थान पर आ सकता है। जैसे क्या है, एल जे भी है, उसके बाद एन एम आर है, पी पी एन है, आर एस जेड है, उसके बाद अगला क्या है, सीरीज का क्वेश्चन है। तो इस तरह के क्वेश्चन आए ना, तो सबसे पहले आपको ये पहला है, पहला के पहला, दूसरा के पहला, तीसरा के पहला, चौथा के पहला में संबंध दर्शाना है, और वही संबंध अगला जो पूछा है उसके पहला में हम लोग निकाल लेंगे। कैसे, तो देखिए इसको हम लोग वर्टिकल एल जे जे भी है, एल जे भी है ना, तो इसको हम लोग वर्टिकल एल जे भी में लिख लिए। उसके बाद ए एन एम आर है, उसके बाद P P A P पी एन है, सबको हम लोग वर्टिकल क्रम में लिख लिए हैं। अब क्या करते हैं, एल से ये पहला के पहला में संबंध दर्शाते, एल से दो आगे जाने पर एन आ गया, एन से दो आगे जाने पे पी आ गया, पी से वो टेबल याद आ रहा है ना, वो टेबल इंपॉर्टेंट है। पी से दो आगे जाने पर P Q R, P Q R यानी कि आर आ गया, फिर आर से आर एस टी, तो दो आगे जाने पर टी आ जाएगा, तो यहाँ टी हो गया है। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये चीज़। उसके बाद दूसरा के दूस, पहला के दूसरा और दूसरा के दूसरा और तीसरा के दूसरा में और चौथा के दूसरा, इसी तरह हम लोग संबंध दर्ज, जैसे जेड जे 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 से तीन आगे जाने पर एम आ जाता है, एम से तीन आगे जाने पर पी आ जाता है, पी से फिर हम लोग तीन आगे जाएंगे तो एस आ जाएगा, तो सेम उसी तरह एस से हम लोग तीन आगे जाएंगे तो वी वी आ जाएगा। उसके बाद देखिए फिर नेक्स्ट लास्ट वाले है, जो लास्ट वाला क्या है, देखिए वी है, आर है, आर है, एन है, जे है, तो इसको हम लोग देखते हैं। तो इसमें भी क्या है, इसमें देखिए चार चार माइनस जाने पर जो आ रहा है, जैसे वी के चार पीछे गए तो आर आ गया, आर के चार पीछे जाने पर एन आ गया, एन से चार पीछे जाने पर जे आ गया, जे से चार पीछे जाएंगे तो एफ आ जाएगा, यानी कि टी वी एफ इसका आंसर आ जाएगा। तो ये टी वी एफ कहाँ पे है, तो टी वी एफ आपको ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर एट इंपॉर्टेंट है। दी गई आकृति को एक टुकड़े को मोड़कर उसी क्रम आकृति में वन टू में दर्शाया गया है और मुड़े हुए कागज को काटने की विधि थ्री में दर्शाई गई है। उस विकल्प का चयन करें जो आकृति थ्री में खुले हुए रूप में सर्वाधिक मिलता जुलता हो। तो कैसे करना है देखिए, सबसे पहले ये तो स्क्वायर में है, तो स्क्वायर को क्या किया, ये इस आकार में छोटा आकार में रेक्टेंगल ले आया, फिर रेक्टेंगल को इस आकार छोटा आकार में लाके और ये कट मतलब इसको डिजाइन किया गया है। तो डिजाइन फिर उसी आकार में खोलना है, फिर हमको इस आकार में लाना है, इस आकार के बाद फिर हमको स्क्वायर लाना है। ओके, तो देखिए क्या है, अगर उस आकार में लाइएगा ना तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि ये देखिए इसके ये जो है ये फिगर के अपोजिट ये है, यहाँ भी अपोजिट अपोजिट नहीं है क्योंकि ये और ये दोनों नीचे वाला सेम है, ये तो नहीं होगा। अपोजिट में ये दोनों भी ये देखिए अपोजिट नहीं होगा, दोनों अलग अलग होगा। जैसे देखिए इस तरह के, इस तरह के इमेज बनेगा। ओके, तो देखिए इस तरह के, यानी कि ये दोनों इस दिशा में रहेगा, ये जो ऐसे ऐसे वाला ये ये है ना दो दो, और ये दोनों ऊपर की ओर ऐसे वाला में दोनों नीचे की ओर रहेगा। ओके, नीचे से ऊपर की ओर और ऊपर से नीचे की ओर दो दो इमेज दिखने को मिलेगा। और ये दो ये गोलाकार रहेगा और ये सेमी सेमी सर्कल दोनों ऊपर नीचे आएगा। ओके, तो ये जब ओपन कीजिएगा ना तो ये बी में आपको ऐसे देखने को मिलेगा, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। सिंपल क्या करना है, जैसे जैसे आप मोड़े थे ना वैसे इसको ओपन कर दीजिएगा और जो आपको दिखेगा, और ये प्रैक्टिस कीजिएगा, और प्रैक्टिस मैं बार बार करवाऊंगा, ये नहीं कि नहीं करवाएंगे, प्रैक्टिस भी मैं बार बार इस पर क्या करेंगे, एक स्पेशल थ्योरी क्लास ले आएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कंफ्यूज रहते हैं, तो अब कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, पाँच छः नौ पंद्रह डैश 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 चालीस, यानी कि ये खाली स्थान पे क्या आएगा, सीरीज का क्वेश्चन है। देखते हैं पाँच के बाद छः, यानी कि एक ऐड करने पर छः आ गया, छः में तीन ऐड किए तो नौ आ गया, नौ में फिर छः ऐड किए तो पंद्रह आ गया है, पंद्रह में फिर ये खाली स्थान पे यहाँ ना दिख रहा है क्या ऐड करेंगे, तो यहाँ से हम लोग सेकेंड लेयर का ये क्वेश्चन है, एक तीन, ऐसे तीन छः और यहाँ नौ ऐड कर, ऐसा नहीं है। यह देखिए एक के बाद यहाँ दो ऐड हो रहा है सेकेंड लेयर में, दो के बाद यहाँ तीन ऐड हो रहा है, एक एक ज़्यादा बढ़ रहा है, उसके बाद तीन के बाद चार, यानी कि छः में चार ऐड करेंगे तो दस, यानी कि पच्चीस हो जाएगा। फिर चार में हम लोग चार ऐड करें तो फिर हम लोग नेक्स्ट दस है यहाँ पे, तो दस में क्या हम लोग ऐड करेंगे पाँच, यानी कि पंद्रह, यानी पच्चीस में पंद्रह ऐड करेंगे तो चालीस हो आ जाएगा। सेकेंड लेयर का क्वेश्चन है। ओके, पहले तो ये इसके बीच में हम लोग गैप कितना है ये देखेंगे तो वन थ्री सिक्स आ गया, सिक्स आ गया है। तो इसमें अब हम देखेंगे कि वन के बाद ये सेकेंड लेयर में वो टू ऐड करने पर थ्री आता है, थ्री ऐड करने पर सिक्स आता है, उसी तरह फोर ऐड करेंगे तो दस, यानी कि दस ऐड करेंगे तो पंद्रह में दस पच्चीस आ जाएगा। और सेम आगे वाले से भी मिलना चाहिए ना, ये दस है और यहाँ पे चार, यानी कि दस में हम लोग फिर चार के बाद क्या पाँच ऐड करेंगे यानी पंद्रह, और ये पच्चीस में पंद्रह ऐड करेंगे, ये पच्चीस में तब चालीस आना चाहिए, आ गया, तब जाके अपना आंसर सही हो गया। उसके बाद देखिए आज का last question number ten, last question है। छह वृत्ता छह वृत्ताकार रूप में केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए रूना, चारू और परी, क्या है, रूना, चारू और परी महिलाएं हैं। वरुण, मनु और प्रकाश पुरुष है, यानी कि तीन महिला और तीन पुरुष है। मनु और वरुण, इसको पहले पूरा पढ़ना है तब आपको देखिए वृत्ताकार में बैठा हुआ है तो इस दिशा में जाएंगे तो क्या दाहिना हो जाएगा और इसके अपोजिट जाएंगे तो बायां हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा ये चीज। तो इसमें क्या है देखिए तीन महिला तीन पुरुष है, मनु वरुण और प्रकाश के, मनु है जो वरुण और प्रकाश के मध्य बैठा है, लेकिन मान लीजिए मनु है जो कि इधर वरुण होगा तो इधर प्रकाश होगा, इस तरह मध्य बैठा है। चारू परी, परी और रूना के मध्य बैठी है, चारू है जो परी और रूना के मध्य बैठी है। वरुण और परी एक दूसरे के सामने बैठे हैं, वरुण और परी है जो एक दूसरे के, ये इंपॉर्टेंट है। रूना की दाईं ओर पुरुष बैठा है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको ये प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो आप खुद समझ जाइएगा जो कहाँ से पकड़ना है। यहाँ सबसे पहले ये देख लीजिए कि इस दो, दो पुरुष के बीच एक महिला, दो पुरुष के बीच पुरुष ही होगा और दो महिला के बीच भी एक महिला ही होगा, लेकिन यहाँ से ये पता चलता है वरुण और परी एक दूसरे के सामने बैठा है। तो कुछ इस तरह के वृत्ताकार में मान लीजिए परी यहाँ है तो वरुण उसके सामने बैठे बैठा रहेगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट देखना है कि देखिए वरुण और परी एक दूसरे के सामने, रूना की दाईं ओर पुरुष बैठा है, रूना के दाईं ओर पुरुष बैठा है। और यहाँ पे ये भी आपको देखना है चारू परी और रूना के मध्य बैठी हुई है, चारू है जो परी और रूना, ये मान लीजिए परी यहाँ है तो रूना यहाँ डालेंगे तब ना इसके बीच में चारू बैठेगी। और यहाँ ये भी बोला है कि रूना के दाईं ओर यानी कि दाहिना ओर इधर जाएंगे, क्योंकि देखिए द और ब, तो इधर हम लोग जाएंगे तो दाहिना हो जाएगा, अगर इधर जाएंगे तो बायां हो जाएगा। ओके, तो रूना के दाईं ओर पुरुष बैठा है यानी कि यहाँ वरुण को बैठाएंगे, और ये वरुण है तो वरुण के, और ये भी बोला है जो मनु है जो प्रकाश और तरुण के बीच में बैठा है, तो ये प्रकाश यहाँ रहेगा तब ना ये बीच में, और यहाँ पे ये भी हो गया रूना के जस्ट दाईं ओर कौन बैठा है, वरुण बैठा हुआ है। तो कुछ इस तरह के इमेज बन के आएगा। उसके बाद अब क्या क्वेश्चन क्या पूछा, प्रकाश के एकदम दाईं ओर कौन बैठा है, तो प्रकाश के एकदम दाईं ओर, प्रकाश कहाँ यहाँ पे है, प्रकाश के दाईं ओर यानी इस दिशा में हम लोग जाएंगे, एकदम दाईं ओर इसके जस्ट बाजू में तो परी बैठी हुई है, तो परी यानी कि इसका आंसर परी, देखिए स्पष्ट है कि प्रकाश के दाईं ओर परी बैठी हुई है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर ए हो जाएगा, इसका आंसर ए हो जाएगा परी। तो चलिए आज का क्वेश्चन यही था और इसी तरह क्वेश्चन आते रहेंगे। ओके, और ये क्वेश्चन को साधारण मत समझिएगा, देखिए 25 क्वेश्चन आपको रीजनिंग से पूछा जाएगा, तो 25 क्वेश्चन इसी तरह मतलब सेट बाय सेट करवाया जाएगा। देखिए अगर 25 क्वेश्चन करवा, देखिए केवल क्वेश्चन करवाना मेन उद्देश्य नहीं है, क्वेश्चन को तोड़ तोड़ के एकदम आपके खून में घुसा देना मेरा उद्देश्य है, ताकि एग्जाम में जाइएगा ना तो वहाँ हवा ना दिखे, आपको केवल क्वेश्चन मतलब ऐसा लगना चाहिए जहाँ पढ़ के आए हैं। तो 25 क्वेश्चन है रीजनिंग से, 25 भी, और ऐसे टेस्ट सीरीज सारे मैथ का भी चल रहा है, इंग्लिश और हिंदी दोनों का भी चल रहा है, और general knowledge and general awareness GK GS का भी चल रहा है। तो Study with Crazy Guru पे फ्री में आपको क्लास करवाया जा रहा है, इसका कोई चार्ज नहीं लगेगा। ओके, हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लेकिन, लेकिन यहाँ का जो बेसिक फंडा है information plus education equal to selection, time to time information देना, जॉब नोटि-, जॉब नोटिफिकेशन चाहे जो भी हो, उसके बाद एडुकेशन, एजुकेशन, एजुकेशन आपको देना है, तब जाके आपका सिलेक्शन कोई रोक लेगा नहीं ना। तो चलिए हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।